कुंभ राशि, जिंदगी के हालात खराब होंगे। अगले 24 घंटे में कलेजा कांप उठेगा। Namaskar dosto, जय भोलेनाथ। दोस्तों, आज हम आपको 22 अगस्त की कुंभ राशि भविष्य बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस दिन आपका सामान्य राशिफल कैसा रहेगा, कौन से बातों का ध्यान रखना है, धन राशिफल, लव राशिफल, करियर राशिफल और आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा, इसके बारे में विस्तार से आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह राशिफल के रिलेटेड वीडियोस आपको हर रोज देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों, समय ना गवाते हुए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। आपके बेहतरीन दिनों की शुरुआत होने वाली है। आपके विचार सकारात्मक रहेंगे। आप कुछ नया करने के लिए उत्सुक रहने वाले हैं। आप अपने रुके हुए कार्य भी संपन्न करेंगे। पारिवारिक वातावरण खुशहाल बना रहेगा। अचानक किसी रिश्तेदार से खुशखबरी मिलने की संभावना बन रही है। आप अपने करियर में लगातार आगे बढ़ेंगे। अपनी सभी जिम्मेदारियों को ठीक प्रकार से पूरा करने वाले हैं। मानसिक स्थिति ठीक रहेगी। कामकाज में आपका पूरा ध्यान लगेगा। आपके बॉस या फिर सुपरवाइजर ने आपकी मेहनत को नोटिस किया है और वो आपके नेतृत्व के गुणों को इनाम देने के लिए तैयार है। रिश्तों को लेकर आप तनावपूर्ण और सीमित महसूस कर सकते हैं। अपने विचारों के साथ अकेले रहने के लिए समय निकालें। बदलाव जरूरी है, इसे स्वीकार जरूर करें। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका सामान्य सा राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। कामकाज के लिहाज से दिन ठीक रहेगा। कहीं से रुका हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है। रिश्तों के हिसाब से दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। अविवाहित तो लोगों को विवाह के नए प्रस्ताव मिल सकते हैं। किसी से बात करते हुए आपको अपना संकोची व्यवहार त्यागना होगा। दूरसंचार के साधनों को ठीक रखें। कहीं से कोई अच्छी खबर आपको इनके माध्यम से मिल सकती है। कोई गलतफहमी दूर हो सकती है। आप दिन भर अधिक व्यस्त रहेंगे। काफ़ी समय से चल रहे कामों को आप निपटा सकते हैं और आप अपने विरोधियों को भी माफ़ करने के मूड में रहेंगे। ऑफिस और कार्यक्षेत्र में लोग आपके विचारों से सहमत हो सकते हैं। तो ऐसे में हर वक्त ऑफिस हो या फिर आपके सामाजिक क्षेत्र में हो या फिर घर में हो, पॉजिटिव बातें बताएगा, जो अच्छा है उन्हीं बातों को शेयर करेगा, जिससे कि लोग आपकी तारीफ करेंगे, आपके विचारों से सहमत भी होंगे। आपके विचारों को अधिकारियों का पूरा समर्थन मिलेगा। धन कमाने के लिए आपको अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। सोचे हुए कामों को पूरा करने के लिए दिन अच्छा रहेगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में।
आज आप अधिक धन खर्च कर सकते हैं। किसी भी काम के लिए आपको भागदौड़ अधिक करनी होगी। यदि आप अपने मन की आवाज़ को गौर से सुनते हैं तो आपको अपने हर सवाल का जवाब खुद ही मिल जाएगा। आर्थिक स्थिति में सुधार के योग बन रहे हैं। आप अपनी आमदनी बढ़ाने और खर्च घटाने के तरीकों पर विचार कर सकते हैं। यदि स्वास्थ्य से संबंधित कोई परेशानी आपको है तो केवल डॉक्टर के निर्देशों का पालन करेगा। यात्रा के योग भी बन रहे हैं, लेकिन यात्रा तभी करें जब वह यात्रा बहुत ही ज़रूरी हो या फिर उस यात्रा से आपको कोई लाभ मिल रहा हो। यानी कि ऐसा ही फालतू की यात्रा बिल्कुल भी ना करेगा जिससे कि ना लाभ हो या फिर वह यात्रा ज़रूरी ना हो। इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। तो अब बात करते हैं कि ज़िंदगी के हालात क्यों खराब होंगे उसके बारे में जानते हैं। कुछ स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां या फिर कुछ ऐसे हालात आपके जीवन में आज के दिन देखने को मिल सकते हैं जिससे कि एक तो आपकी समय की बर्बादी होगी या फिर आपका पैसा फालतू की चीज़ों में खर्च होगा या फिर आप अपने सभी काम को छोड़कर किसी ऐसे काम के पीछे लग सकते हैं जिससे आपको ना फ़ायदा है ना ही कोई उसका आगे जाकर फ्यूचर में उसका उपयोग है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आज के दिन वैसे ही कार्य में हाथ डालिए जो सच में आपको आगे जाकर फ़ायदा दिला दे या फिर अभी के समय आपको प्रॉफिट दिला दे। तो चलिए अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। व्यापार और नौकरी दोनों में लेन देन संबंधित गड़बड़ी से आपको हानि होगी। आपकी रचनात्मकता और कूटनीति के गुना आपको तारीफ के पात्र बना देगी। संघर्ष और कल्पना भरे इस दौर का मजा लें, क्योंकि इससे भी आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा। अपने जिन शौकों को आपने अब तक अनदेखा किया है वो अब आपका ध्यान आकर्षित करेंगे। लंबी ड्राइव या फिर यात्रा का योग बन रहा है। किसी दिलचस्प व्यक्ति से मिलने की संभावना भी बन रही है। अपने बेरंग जीवन को रंगीन बनाने के लिए यह अच्छा समय है। जो भी करना है आज ही करें, क्योंकि यह वक्त फिर वापस नहीं आएगा। दोस्तों अब बात करते हैं आपका करियर राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। आप काम के बोझ को आसानी से सहन कर लेंगे। इससे आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका भी मिलेगा। इसके लिए आपको अपने आत्मनियंत्रण व सकारात्मक सोच का सहारा लेना चाहिए। इन सबसे आपको सफलता मिलेगी व करियर में भी वृद्धि हो सकती है। दोस्तों अब बात करते हैं आपका लव राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में।
दोस्तों, अचानक टूटा हुआ संबंध आपके जीवन में खटास भर सकता है, लेकिन इन बातों को गंभीरता से ना लेकर जीवन में आगे बढ़ेगा। जीवन बदलाव का दूसरा नाम है। इस बदलाव से रिश्ते भी अछूते नहीं। जिस तरह जिंदगी पल पल रंग बदलती है, ठीक उसी तरह इंसानी रिश्ते भी समय के साथ बनते बदलते रहते हैं। दोस्तों, नए लोगों से मिलने के लिए तैयार रहेगा। हो सकता है कि आपको अपना सोलमेट मिल जाए। दोस्त या प्रेमी के साथ लॉन्ग ड्राइव या फिर घूमने जाने की आपकी लालसा पूरी होगी। कुछ रोमांटिक मोमेंट्स भी आपकी प्रतीक्षा में हैं। आप अपने पंखों को खोलकर उड़ना चाहते हैं तो आगे बढ़ेगा और अपने सपनों को साकार करेगा। दोस्तों, आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, मगर आपको छोटे मोटे दर्द से लड़ना होगा। आपको हल्का व्यायाम करना होगा। बड़ी समस्या से ना घबराएं, क्योंकि स्वास्थ्य की परेशानियां ज़्यादा दिन के लिए नहीं रह सकती। साथ ही साथ आपको कहीं पर फर्श पर चलते वक्त कुछ चोट से लग सकती हैं या फिर गाड़ी चलाते वक्त आपको कहीं पर चोट लग सकती है, तो ऐसे में आपको बहुत ही सावधानी के साथ कार्य करना होगा। स्वास्थ्य संबंधित थोड़ी बहुत परेशानियां आज के दिन देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो सच में अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के संग शेयर करेगा और हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। दोस्तों, इस चैनल पर आपको इसी तरह राशिफल के रिलेटेड वीडियो देखने को मिलेगी, जिससे आप आने वाले दिनों के बारे में जो कि पहले से अनुमान लगा सकते हैं। और अगर आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम या फिर परेशानियां चल रही हैं, उसका हल अगर ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथवा व्हाट्सअप मैसेज करें। हमारी तरफ से रिप्लाई झट से मिल जाएगा और आपके सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान भी किया जाएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।